सब्सक्राइब कीजिए ब्रिस एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्ञान बर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके ओम नमो भग्यवते वाशुदेवा ये नमाह नमस्कार मित्रों आज के बेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि ब्रिशब रासी वालों का चार जुलाई दो हजार बीस का दिन कैसा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप सुनें इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और उपाई हैं तो आप उसे भी देखें सुनें और आज माने का प्रियास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके पाडिवाडिक जीबन के बारे में मित्रों पाडिवाडिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानी है आज के दिन अपने घर के बच्चों के साथ आपको शमय बिताना होगा अपने घर के बच्चों को अच्छे संसक देने की जरूरत है और शंसकार के साथ साथ उन बच्चों को आप उनकी जिम्मेदारी शमझाने का प्रयास करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका पाड़िवारिक जीबन अच्छा हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध मित्रों प्रेम शंबंध के द्रिष्टी कौन से आपका शमय अच्छा रहने वाला है आज के दिन आपके प्रेमी या आपके प्रेमी का के साथ आपका शंबंध बहुत ज्यादा रोमांचक होगा और इस वजह से आपके प्रेम तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका। शंवह सामालने तोड पे बहुत जियाद बेहितर और शांदार है. आज के दिन अपने कामकाज में, अपने काड़ी छित्र में, अपने कर्मचाडीयों के साथ अपने शंबंध को आप अच्छा, बेहितर और मजबूत करने का प्र और शांदार हो जाएगा इसके बाद है आपका बैवाहिक जीबन तो बैवाहिक जीबन के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा रहने वाला है आज के दिन हो सकता है तो आपके जीबन साथी से आपको कोई सर्प्राइज मिलेगा और उस सर्प्राइज के वजह से दामपत्य जीवन बहुत ही ज्यादा मधुर और बिहतर होगा इसके बाद है आपका स्वास्त मित्रों स्वास्त के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा रहेगा आज के दिन जिस काम को करने से आपको मानसिक सुकून की प्राप्ति हो जिस काम को करने से आपको खुसी मिलता हो आप वही काम करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपके कामकाज में आपके काड़े च्छत्र में आपको कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगी वैसे अगर आपके धन शंपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका शमय सामानी रहेगा आज के दिन अपन और सुनहरा आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यनी की टू इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामानी है आज के दिन असनान ध्यान करने के बाद आप अपने इस्टदेब की पूजा करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ और शाथ में इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह सेर कर दें तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद